मानव पुत्र भी अपनी सेवा कराने नहीं, बल्कि सेवा करने तथा बहुतों के उद्धार के लिए अपने प्राण देने आया है। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 20 पद संख्या 28। आज का शुभ संदेश, जो रोते हुए बीज बोते हैं वे गाते हुए लूनते हैं। जो रोते हुए बीज बोते हैं वे गाते हुए लूनते हैं। प्रभु क्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज माता कलीसिया के साथ हम सभी सन्त याकूब जो प्रेरित थे उनका पर्व मना रहे हैं। संत पौलुस आज का पहले पाठ में कुरिन्थियों को लिखते हुए दूसरे पत्र में कहते हैं, अमूल्य निधि हम में मिट्टी के पात्रों में रखी जाती है, जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि ये अलौकिक सामर्थ्य हमारा अपना नहीं बल्कि ईश्वर का है। यानी संत पौलुस स्पष्ट करना चाहते हैं कुरिन्थियों को लिखते हुए पत्र में कि जो भी वरदान हमें दिया है वे ईश्वर के द्वारा मिली हैं, हमें उसको संभाल के रखना है। ये उस मिट्टी के पात्र के समान है, यदि उसका हम संभाल के नहीं रखते, उसका ख्याल नहीं करते, कभी भी टूट जाएगा। और जो अमूल्य निधि, जो वरदान, जो मूल्य प्रभु ईश्वर ने हमारे जीवन में डाले हैं, वो बिखर जाएँगे। सन्त याकूब एक महान संत थे, प्रेरित थे। अपने जीवन काल में अपने पत्र द्वारा, अपने प्रवचन द्वारा उन्होंने लोगों को प्रभु के करीब लाया। उन्होंने लोगों को समझाया सच्चा जीवन किस प्रकार का जीना है, किस प्रकार के अपने जीवन में काबू लाना है और प्रभु के बताए हुए मार्ग पर चलना है। भले ही जब प्रभु के साथ रहते समय उनके जीवन में, उनके मन में और कोई ख्वाहिश थी कि वे प्रभु के साथ रहें, प्रभु के अगल-बगल में बैठे दो भाई, लेकिन प्रभु की मृत्यु के बाद, उनके पुनरुत्थान के बाद याकूब को पता चला सच्चा शिष्य बनने का अर्थ क्या है। जी हाँ मेरे विश्वासियों, क्योंकि हमारे इच्छाओं को कभी सीमा नहीं होती। एक कुछ मिल गया और हम पाने के लिए कोशिश करते हैं। शायद यही हर माता-पिता का इच्छा होती होगी अपने बच्चों के लिए। उसके लिए माता-पिता किसी भी मदद मांगने के लिए तैयार होते हैं, किस भी हद जाने के लिए तैयार होते हैं। सुसमाचार में सुनेंगे जबदी के पुत्र, पुत्रों की माँ बहुत उम्मीद लेके प्रभु के पास आती है, उनसे अनुरोध करती है, विनती करती है, अपने पुत्रों को दाएं और बाएं बैठा दिया जाए। प्रभु उनकी इच्छा को पूरी तरह नकारते नहीं, तिरस्कृत नहीं करते, लेकिन कहते हैं दाएं बाएं बैठने का अधिकार वो ईश्वर का है, मेरा नहीं। हम और आप भी प्रभु यीशु का अनुसरण करते होंगे। हम लोगों की क्या इच्छा होनी चाहिए, किस प्रकार हमें प्रभु के अनुसरण करना चाहिए। याकूब को पता चलने पर उनका इच्छा दूसरी बदल गए, वो सचमुच प्रभु के मार्ग पर चलने लगे और उनको पता चला प्रभु के साथ रहना, उनका वचनों को ग्रहण करना, वचनों को दूसरों तक पहुंचाना ही प्रभु के साथ रहना। हम आज यही महान संत के द्वारा प्रार्थना करें, हमारे जो इच्छाएं हैं, जो मानसिक, आध्यात्मिक, शारीरिक इच्छाएं हैं, वो प्रभु के खिलाफ, प्रभु के वचन के खिलाफ ना हो। आमीन।